आज मैं सभी देशवासियों के साथ देश की तीन बड़ी उपलब्दियों को साजा करना चाहता हूँ और ये बात मैं पूरे देश के लिए कहना चाहता हूँ भारत की इन उपलब्दियों के बारे में जब मेरे देशवासी जानेंगे मुझे पक्का विश्वास है उनको बहुत गर्व होगा और विशेश कर हमारी माता और बहनों को बहुत गर्व होगा अम्रित काल में भारत जिन विशाल लक्षों पर काम कर रहा है उससे जुड़ी तीन अहम पड़ाव हमने आज पार किये हैं पहला पड़ाव आज देश के दस करोड ग्रामिल परिवार पाइप से स्वच्छ पानी की सुविदा से जुड़ चुके हैं दस करोड ग्रामिल परिवार एक घर जल पहुँचाने की सरकार के अभियान की एक बहुत बड़ी सफलता है ये सबका प्रयास का बहतरिन उधारन भी है मैं इस उपलब्दी के लिए हर देश स्वासी को और विशेश कर माताओ बहनों को बधाई देता हूँ साथियों देश ने और विशेश कर गोवा ने आज एक उपलब्दी हासिल किये है आज गोवा देश का पहला राज्य बना है जिसे हर गर जल सर्टिफाई किया गया है दादरान अगर हवेली एवन दीव और दमन भी हर गर जल सर्टिफाईड केंदर स्वासीत प्रदेश बन गए है बीते कुछ वर्षों में देश के हर बड़े विशन में गोवा अग्रणी भूमी का निभाता जा रहा है मैं गोवा की जनता को प्रमोजी और उनकी पूरी टीम को गोवा की सरकार को स्थानिय स्वराज की संस्ताओं को हर किसी को बहुत बहुत सुबकामनाय देता हूँ आपने जिस प्रकार हर गर जल मिशन को आगे बढ़ाया है वह पूरे देश को प्रेरित करने वाला है मुझे खुशी है कि आने वाले महिनों में कई और राज्य इस सुची में जुड़ने वाले हैं साथियों, देश की तीसरी उपलब्दी स्वच्छ भारत अभ्यान से जुड़ी है कुछ साल पहले सभी देश वाचियों के प्रयासों से देश खुले में सौच से मुक्त गोशित हुआ था इसके बाद हमने संकल पर लिया था कि गावों को ODF प्लस बनाएंगे याने Community Toilets, Plastic Waste Management, Gray Water Management, गोबर्दन प्रोजेक्स, ऐसी सुविधाय विक्सित की जाएगी इसको लेकर भी देश ने एहम माइल्स्टोन हासिल किया है अब देश के अलग-अलग राज्यों के एक लाग से जादा गाउं ODF प्लस हो चुके हैं इन तीनों एहम पड़ाओं को पार करने वाली सभी राज्यों को सभी गाउं को हम जितनी बनाई दे उतनी कम है